जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है लूका की पुस्तक, उसका इक्कीसवां अध्याय और उसका पहला, दूसरा और तीसरा वचन। वचन कहता है, उसने आँखें ऊपर उठाई और देखा कि धनवान अपना अपना दान भंडार में डाल रहे थे। उसने एक कंगाल विधवा को भी तांबे के दो छोटे छोटे सिक्के डालते देखा। तब उसने कहा, मैं तुमसे सच सच कहता हूं कि इस कंगाल विधवा ने उन सबसे बढ़कर दान दिया है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तू महान है, तू पवित्र है परमेश्वर, तेरे वचन अद्भुत है। दोस्तों, वचन हमें क्या बताता है? वचन हमें बताता है कि हम यीशु को अपने जीवन में कैसे देखते हैं। उन धनवानों ने परमेश्वर के दान कुंड में दान डाला, बहुतायत में से कुछ डाला, लेकिन इस कंगाल विधवा ने जो कुछ इसके पास था, वो दो तांबे के सिक्के जो इसकी जीवन याचिका थी, जो जीवन निर्वाह के लिए इसके पास था, लेकिन इसने कुछ नहीं सोचा। इसने परमेश्वर के प्यार को अपने जीवन में पहला स्थान दिया, इसने यीशु को अपने जीवन में पहला स्थान दिया और वो तांबे के सिक्के प्यार और समर्पण के साथ प्रभु के दान कुंड में डाल दिए ताकि परमेश्वर का राज्य बढ़े। दोस्तों, हम परमेश्वर को कैसे देखते हैं, हम उसके वचनों को कैसे लेते हैं, हम उसकी आज़ादी को कैसे लेते हैं, हम अपनी आज़ादी को, जो हम आज़ाद हुए हैं, हमें जो पापों और श्रापों से मुक्ति मिली है, हम उसकी कीमत को अपने जीवन में कैसे आंकते हैं। ये बहुत ज़रूरी है बहन, ये बहुत ज़रूरी है। जिस दिन हम ये जान जाएंगे, जिस दिन हम उसकी कीमत समझ लेंगे, उस दिन हम उससे कुछ नहीं मांगेंगे, हम उससे कुछ नहीं मांगेंगे। आज हम उससे डिमांड करते हैं कि मुझे गाड़ी चाहिए, मेरी सेविकाई के लिए मुझे पैसा चाहिए, मुझे कलीसिया चाहिए, मुझे, मुझे पैसा मेरे बैंक में होना चाहिए। मेरे भाई, मेरी बहन, परमेश्वर ने जो हमको दिया है, परमेश्वर ने जो हमको सौगात दी है, उसकी कीमत इन छोटी-छोटी चीज़ों से नहीं आंकी जा सकती है। इसलिए हमें उस परमेश्वर को अपने जीवन में लेना है। यही तो Bible हमें सिखाती है। और यहाँ पर ये कंगाल विधवा के द्वारा हमें सीखना है कि उस कंगाल विधवा ने अपने शरीर की परवाह नहीं की, लेकिन आत्मा को बलवंत करते हुए परमेश्वर के राज्य में प्रवेश किया और, और अपनी चाह से, अपने प्यार से उसने परमेश्वर के मन को जीत लिया। धन्यवाद। हमें भी परमेश्वर के मन को जीतना है। हमें परमेश्वर से कहना है कि परमेश्वर, तूने हमें अद्भुत आशीष दी है, तूने हमें अद्भुत जीवन दिया है, तूने हमें अद्भुत सामर्थ्य से भर दिया है। अब तू बता कि हम तेरे लिए क्या करें। तू बता। हमारे रोज की प्रार्थना में हम परमेश्वर से आग्रह करें, निवेदन करें, परमेश्वर बता हम आज के दिन क्या करें, कैसे जाएं, कैसे जीवन को जिएं। हमारे मन से वो अभिलाषा निकाल दे जो शारीरिक इच्छाओं को पूरा करने की है। हमारे मन में परमेश्वर तेरा बोझ डाल, तेरा बोझ डाल, ताकि हम तेरे बोझ के अनुसार अपने जीवन को चलाएं। हम ना चाहें अपने लिए कुछ भी। पतरस जब तक उसने प्रभु को नहीं आंका था, वो शरीर के द्वारा जी रहा था, लेकिन जैसे ही उसने आका, जिससे ही उसने परमेश्वर को, यीशु को जाना कि यीशु कौन है, उसने समझा कि यीशु कौन है। वो पतरस, वो पतरस जो शरीर के लिए जी रहा था, वो पतरस जब कोड़े खाता था तो आनंद मनाता था, जब सताव सहता था तो आनंद मनाता था, जब जेल जाता था तो आनंद मनाता था, क्योंकि उसने जान लिया है कि यीशु कौन है। उसने जान लिया है कि यीशु ने मुझे क्या दिया है, मुझे इससे ज्यादा कुछ नहीं, क्योंकि मैं स्वर्ग का अधिकारी बन गया हूं। इससे ज्यादा मुझे इस धरती पर क्या चाहिए कि मैं इस धरती पर रहते हुए स्वर्ग का अनुभव कर रहा हूं। मेरे अंदर वो सामर्थ्य है जो परमेश्वर का है, मेरे अंदर वो शक्ति है जो परमेश्वर की है, मेरे अंदर जो पवित्रता है वो परमेश्वर की दी हुई है। परमेश्वर का दान, परमेश्वर की धार्मिकता मुझ में बसी है। इसलिए मेरे भाइयों, हमें उस धार्मिकता को पहचानना है, उस शक्ति को, उस कीमत को पहचानना है, हर हर पल, हर क्षण, ताकि हम अपने शरीर के लिए ना जिए, हम आत्मा को बलवंत करते हुए अपने जीवन को गुजारें। और मैं विश्वास करता हूं हमारा, हमारे दृष्टिकोण बदल जाएगा, हमारी सोच बदल जाएगी, हमारी शांति कभी हमसे दूर नहीं होगी। शैतान हमारे जीवन में कभी काम नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमने यीशु को, यीशु की कीमत को जान लिया है, उसके, उसके रहस्य को जान लिया, उसके भेद को जानने की कोशिश की है। मेरे भाई, मेरी बहन, हम यही कोशिश करें, हमारी यही प्रार्थना है कि हम अपना दिन उसको जानने में, उसकी महिमा, उसकी प्रतीक्षा करने में बिताएं, उसकी बाट जोने में बिताएं। ये हम धन्यवाद देते हैं। पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है परमेश्वर, तूने जो हमें दिया है उसका एक एक, उसकी कीमत, उसकी शक्ति को हम हर पल, हर पल महसूस करें और जांचें और तुझे धन्यवाद देते रहें। परमेश्वर, सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगता हूँ और धन्यवाद देता हूँ। प्रार्थना आपने सुनी और कबूल की। आमीन, आमीन।